नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। और आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही खूबसूरत फूल और मोती वाला तोरण डिज़ाइन लेके आई हूँ और इसे मैंने diwali के लिए तैयार किया है। आप भी इस तरीके का तोरण बनाइए और इस diwali अपने घर को सजाइए। इसमें स्टिच बहुत कम है तो आपको बनाने में कहीं भी दिक्कत नहीं आएगा। और इसे मैंने फोर प्लाई मोटा वाला ऊन से बनाया है। आप चाहे तो टू प्लाई या फिर थ्री प्लाई ऊन से भी आराम से बना सकते हैं। और ऊन का जो color है वो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। यहाँ मैंने उजला और संतरे रंग के ऊन से बनाया है और क्रोशिया हुक का number three point five zero M M है। और इसके साथ ही यहाँ मैंने मोती भी लगाया है। मोती मैंने सिक्स एम एम साइज का उजला रंग का मोती लगाया है। मोती जो है आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इस तरीके से चार चैन तैयार करेंगे। तो ये हमारा चार चैन तैयार हो गया। अभी हम फूल बना रहे हैं। सबसे पहला वाला चैन में हम क्रूस को डालेंगे और फंदे को हम निकाल देंगे। तो ये हमारा छोटा सा रिंग तैयार हो गया। अब इसके अंदर अभी हमें काम करना है। तो क्रूस को रिंग के अंदर डालेंगे और फंदे को हम इस तरीके से निकाल देंगे। और इसके बाद हम तीन चैन बनाएंगे। तीन चैन जो है हमारा एक डबल क्रोशिया होगा। और इसके बाद हम एक चैन और लगाएंगे जो हमारा दो डबल क्रोशिया के बीच का दूरी होगा। तो ये हमारा चार चैन हो गया। इसके बाद हम रिंग के अंदर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। और यहाँ पर हमने जो तीन चैन बनाया था उसी चैन की लंबाई के हिसाब से ही आप डबल क्रोशिया बनाइएगा। इसके बाद हम फिर से एक चैन लेंगे और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमारा तीन डबल क्रोशिया हो गया, एक दो और तीन। तो इसी तरीके से हमें बनाते जाना है। अभी हम फूल का नीचे का भाग बना रहे हैं और इसमें जो है ऊन जो है आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा। तो इसी तरीके से हमें छह डबल क्रोशिया बनाना है। शुरू में हमने जो तीन चैन लिया था उसे हम मिला करके टोटल हमें छह डबल क्रोशिया बनाना है और बीच में हमें एक एक चैन का दूरी रखना है। तो ये देखिए ये हमारा टोटल छह डबल क्रोशिया हो गया। इसके बाद शुरू में हमने जो तीन चैन बनाया था तो सबसे ऊपर वाला जो चैन है, तीसरा वाला चैन, उसमें हम क्रूस को डालेंगे और फंदे को हम इस तरीके से निकाल देंगे। तो ये हमारा फूल का नीचे का जो भाग है वो तैयार हो गया। इसके बाद हम थोड़ी सी दूरी पर कैंची की मदद से ऊन को कट कर देंगे और फिर हम दोनों ऊन को एक साथ सुई की मदद से या फिर आप क्रूस के मदद से भी एक साथ कर लीजिएगा। और इसके बाद हम दोनों जो ऊन है इसे हम अच्छे से बांध के छुपा देंगे। तो ये हमारा फूल का नीचे का भाग तैयार हो गया। और फ्रेंड्स आपको तोरण के नीचे जितना भी फूल लगाना है आप अपने हिसाब से ज़्यादा या कम लगा सकते हैं। यहाँ मैंने पांच झालर में पांच पांच फूल करते हुए लगाया है। तो इसके लिए मैं सबसे पहले इस तरीके से बना लूंगी नीचे का भाग।
नीचे मैंने टोटल 25 फ्लावर लगाया है, तो पहले मैं नीचे का भाग बना लूँगी और उसके बाद हम बीच का ऊपर का भाग जो है वो बनाएंगे। तो इसके लिए हम ऊन को जोड़ेंगे, कहीं से भी हम शुरू कर सकते हैं, कोई भी एक जाली से हम जोड़ सकते हैं। तो ये हमने जोड़ लिया। इसके बाद अभी हमें पफ स्टिच बनाना है। तो फंदे को हम लगभग एक इंच के हिसाब से खींचेंगे और फिर हम फंदा लेते हुए जाली से निकालते जाएंगे। तो इस तरीके से चार या पांच बार आप निकाल सकते हैं। अगर आपके आप टू प्लाई या फिर थ्री प्लाई ऊन से बना रहे हैं तो ज़्यादा से करके निकाल लीजिएगा। मैं यहाँ पर मोटा ऊन से बना रही हूँ, तो मैं यहाँ पे चार या फिर पांच बार ही निकालूंगी। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा पफ स्टिच बन गया। तो ऐसे ही हमें सभी जाली में पफ स्टिच बनाना है। तो हमने एक पफ स्टिच बनाया, उसके बाद हम एक चैन देंगे, फिर हम दूसरे जाली में हम फिर से पफ स्टिच बनाएंगे। तो यहाँ मैंने पांच बार निकाला है। ज़्यादा से करके निकालने से थोड़ा ये फूला फूला रहता है, तो फूल जो है देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगता है। तो बस इसी तरीके से हमें सभी जाली में, हमारा छः जाली है तो छः बार हम पफ स्टिच बनाएंगे और बीच में हम एक चैन का दूरी रखेंगे। फ्रेंड्स, आप ये डिज़ाइन एक बार ज़रूर बनाइएगा, इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और इसमें फूल है जो बनने के बाद देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगता है। यहाँ मैंने दो रंग के ऊन से बनाया है, आप चाहे तो तीन या चार रंग के ऊन से भी फूल को बना सकते हैं। तो ये देखिए, ये मैंने सभी जाली में एक एक पफ स्टिच बना लिया। छः जाली है तो हमारा छः पफ स्टिच तैयार हो गया। इसके बाद सबसे पहला वाला जो पफ स्टिच है इसके ऊपर हम क्रूस को डालेंगे, फंदे को हम इस तरीके से निकाल देंगे और इसके बाद ऊपर का जो जाली है अब हमें उसमें काम करना है। तो सबसे पहला वाला जो जाली है उसमें हमें काम करना है। तो जहां हमने जोड़ा था वहां पहले हम तीन चैन बनाएंगे और फिर हम जाली में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये हमारा दो डबल क्रोशिया हो गया। इसके बाद हम दो चैन बनाएंगे और जाली में क्रूस डालते हुए हम फंदे को इस तरीके से निकाल देंगे। बस ऐसे ही हमें सभी जाली में बनाना है। ये हमारा दूसरा जाली है तो इसमें हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर दो चैन बनाएंगे, जाली के बीच से हम क्रूस को निकालेंगे फंदे को इस तरीके से। इसके बाद फिर से इसी में हम एक बार और डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर हम दो चैन बनाएंगे, फिर जाली के बीच में क्रूस को डालेंगे, फंदे को हम निकाल लेंगे। तो बस इसी तरीके से हमें सभी जाली में डिजाइन को बनाते जाना है। तो मैं आपको पूरा बना करके दिखाती हूँ।
तो ये हमारा बहुत ही खूबसूरत फूल जो है तैयार हो गया। बस इसी तरीके से आपको जितना भी फूल लगाना है आप तैयार कर लीजिए। और एक झालर में यहाँ मैंने पांच फूल लगाया है, तो मैं आपको एक झालर बना करके दिखा देती हूँ। और फूल और इसमें मोती एक झालर में कितना देना है सब आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको अभी ठीक से बता देती हूँ कि कितना मैंने मोती लगाया है। तो पहले हम इस तरीके से सुई की मदद से ऊन में मोती डालेंगे। तो जैसे पहला वाला में, ये जो हमारा पहला वाला है इसमें मैंने 20 और 25 मोती डाला है और दोनों भाग जो है, दोनों जो छोर है शुरू और लास्ट वाला, वो दोनों छोर में हम सुई की मदद से फूल को जोड़ेंगे। तो पहला हमारा हो गया ये, और ये हमारा दूसरा है, ये सबसे बड़ा है तो इसमें मैंने 30 मोती लगाया है और इसमें मैं बस एक फूल लगाऊंगी एक तरफ सुई की मदद से और दूसरी तरफ से हम उसको तोरण का पट्टी में जोड़ेंगे। और ये हमारा तीसरा है, तीसरा में मैंने 10 और 15 मोती लगाया है और फिर मैं फूल लगाऊंगी। पहले हम इस तरीके से मोती को सेट कर लेंगे और इसके बाद हम झालर बनाएंगे। तो अभी हम पहले एक, एक जो छोर है जो सबसे पहला वाला है इसमें हम पहले फूल को इस तरीके से जोड़ लेंगे। तो ये देखिए, ये जैसे कि मैंने एक फूल को जोड़ लिया और इसे हम हल्के हाथों से पहले सेट कर लेंगे और इसके बाद हम मोती को इस तरीके से आगे कर लेंगे। ये हमारा सबसे बीच वाला जो सबसे बड़ा वाला है झालर वो है, इसमें टोटल 30 मोती है। अब हम दूसरा वाला तैयार करेंगे, इसमें हमारा 10 और 15 मोती है और दोनों तरफ हम फूल लगाना है। तो जैसे कि एक तरफ मैंने फूल लगा दिया है इसके बाद हम, हमने जो सबसे लंबा वाला, ये बड़ा वाला जो झालर तैयार किया था तो उसे हम उसमें सुई डाल करके इस तरीके से बीचों बीच से हम निकाल देंगे और यहाँ पर बीचों बीच इसे हम अच्छे से बांध देंगे। जो सबसे लंबा वाला झालर रहेगा उसी में ही हमें सभी को जोड़ना है। तो ये देखिए, ये मैंने एक जो है पंद्रह मोती वाला जोड़ दिया और इसी ऊन में हमारा दस मोती और है, तो इसे हम इस तरीके से पीछे तरफ कर लेंगे और ये वाला जो छोर है इसमें हम फूल को जोड़ लेंगे। बस इसी तरीके से हमें एक झालर को इसी में ऐसे ही जोड़ना है। तो पहले हम यहाँ पर फूल को जोड़ लेते हैं। तो ये हमारा इस तरीके से जुड़ गया और इसके बाद हमारे पास एक और झालर है, ये वाला बीस और पच्चीस मोती वाला, तो उसे भी हमें ऐसे ही जोड़ना है। पहले पच्चीस मोती वाला में हम फूल जोड़ लेंगे और इसके बाद बीचों बीच ये जो बड़ा वाला झालर है उसके साथ हम इसे इस तरीके से जोड़ लेंगे। तो ये हमारा ऐसे तैयार हो गया और इसके बाद उस तरफ का जो हमारा मोती है उसे हम आगे की तरफ कर देंगे और उसका जो छोर है उसमें भी हम फूल जो है लगा देंगे। ये हमने बीचों बीच जोड़ दिया, फिर मोती को हम इस तरीके से आगे कर लेंगे और इसके बाद हम यहाँ पर हमारा जो पांचवा फूल है इसे हम जोड़ लेंगे। तो ये हमारा पूरा एक झालर जो है तैयार हो गया। और फ्रेंड्स, बस इसी तरीके से आपको तोरण में जितना भी झालर लगाना है आप तैयार कर सकते हैं। तो ये हमारा बहुत ही खूबसूरत नीचे का झालर जो है तैयार हो गया। मैंने इसी तरीके से पांच झालर तैयार किया है और अब हम तोरण पट्टी बनाएंगे और इसके बाद सुई की मदद से हम झालर को जोड़ देंगे। तो चलिए अब हम तोरण पट्टी बनाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम चार चैन बनाएंगे। ये हमारा एक, दो, तीन और ये चार। इसके बाद अभी हमें ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। जो सबसे पहला वाला जो चैन है उसमें हमें बनाना है। तो क्रूस में हम दो बार फंदे को लपेटेंगे और सबसे पहला वाला चैन में हम क्रूस को डालेंगे। फंदे को हम इस तरीके से खींचते हुए लंबा निकाल लेंगे। जितना हमने चैन लिया है उसी के लंबाई के हिसाब से ही हमें निकालना है। फिर फंदा लेंगे चार का तीन, फिर फंदा लेंगे तीन का दो, फिर फंदा लेंगे दो का एक। तो ये हमारा इस तरीके से रिंग तैयार हो गया। अब इसी में ही हमें काम करना है और ऐसे ही हमारा रिंग जो है आगे बनते जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पर तीन चैन बनाएंगे।
ये हमारा तीन चैन हो गया, जो हमारा एक डबल क्रोशिया होगा। इसके बाद हम इस रिंग में सात डबल क्रोशिया बनाएंगे और हमने जो शुरू में तीन चैन लिया है तो उसी चैन के लंबाई के हिसाब से ही आप सभी डबल क्रोशिया को बनाइएगा, तभी हमारा डिज़ाइन जो है अच्छे से सेट होगा। तो ये हमने एक बना लिया, ये हमारा दूसरा हो गया, ये हमारा तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और एक और हम बना लेते हैं सातवां। तो ये हमारा सात डबल क्रोशिया तैयार हो गया। इसके बाद हम फिर से तीन चैन लेंगे जैसे कि हमने शुरू में बनाया था, और फिर हम क्रूस को जाली में डालेंगे और इस तरीके से फंदे को निकाल देंगे। तो ये हमारा डिजाइन जो है एक तरफ का तैयार हो गया। अब हम दूसरे तरफ बनाएंगे। दूसरे तरफ हमें छह सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो ये हमारा एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। तो ये हमारा एक डिज़ाइन तैयार हो गया। बस इसी तरीके से हमें बनाते जाना है। इसके बाद हम यहाँ पर पांच चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। इसके बाद ये जो हमारा पांचवा चैन है, ये वाला चैन, इसमें हम इस तरीके से इसको पकड़ के रखेंगे और इसके बाद हम तीन चैन और बनाएंगे। फिर हम एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे जैसे कि हमने शुरू में बनाया था। और अभी हम दूसरा डिजाइन तैयार करेंगे। ये हमारा इस तरीके से बन गया। और अभी हमें दूसरा में क्या करना है, ऊपर हमें जैसे यहाँ हमने ऊपर डबल क्रोशिया और नीचे सिंगल क्रोशिया बनाया था, तो दूसरा वाला में अभी हमें ऊपर सिंगल क्रोशिया बनाना है और नीचे हमें डबल क्रोशिया बनाना है। तो अभी हम छह सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमारा एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब हम दूसरे तरफ काम करेंगे तो डिजाइन को हम ऊपर की तरफ से इस तरीके से ले जाएंगे, धागे को हम नीचे रखेंगे और इसके बाद हम इस तरफ जो है बनाएंगे। तो पहले हम तीन चैन बनाएंगे, जैसे हमने पहले बनाया था वैसे ही हमें बनाना है। तीन चैन, उसके बाद हम सात डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से तीन चैन बनाएंगे। तो ये हमारा दो हो गया, तीन, चार, पाँच, छः, और ये सात। इसके बाद हम तीन चैन बनाएंगे और फिर हम क्रूस को रिंग में डालेंगे। इस तरीके से हम निकालेंगे स्लिप स्टिच करते हुए। तो ये हमारा दूसरा रिंग तैयार हो गया। तो बस फ्रेंड्स इसी तरीके से हमें बनाते जाना है। मैं पांच रिंग बना करके फिर इसके बाद का डिज़ाइन कैसे बनाना है वो मैं बना के दिखाती हूँ। और आपको जितना लंबा बनाना है आप इसी तरीके से पहले रिंग तैयार कर लीजिए। मैंने जो तोरण बनाया है उसका जो लंबाई है वो लगभग सत्ताईस इंच है और इसमें मैंने सत्रह डिज़ाइन, सेवनटीन डिज़ाइन तैयार किया है। तो आपको जितना लंबा बनाना है पहले आप इस तरीके से बनाते जाइए। तो ये अभी हम तीसरा बना रहे हैं, तो इसमें हमारा ऊपर की तरफ तीन चैन और सात डबल क्रोशिया तीन चैन बनेगा और नीचे की तरफ हमारा छः सिंगल क्रोशिया बनेगा। तो बस ऐसे ही हमारा डिज़ाइन जो है बनते जाएगा। तो मैं आपको पांच डिज़ाइन जो है पहले बना के दिखाती हूँ और इसके बाद हमें आगे कैसे बनाना है वो मैं आपको बना के दिखाती हूँ। पहले हम पांच इस तरीके का डिज़ाइन बना लेते हैं। तो ये हमारा इस तरीके से पांच डिज़ाइन जो है मैंने बना लिया और मैं इसके आगे नहीं बनाऊंगी। तो आप भी इस तरीके से लास्ट तक बना करके फिर उनको आप बांध करके कट कर दीजिएगा और इसके बाद हम आगे का डिज़ाइन बनाएंगे। तो ये जो हमने जाली बनाया है सात डबल क्रोशिया करके, तो इसके बीच में अभी हमें काम करना है। तो उनको हम इस तरीके से जोड़ेंगे। तो ये हमारा जो पहला जाली है यहाँ पे हम उनको जोड़ेंगे और अभी हमें पफ स्टिच बनाना है, जैसे कि हमने फूल में बनाया था उसी तरीके से। यहाँ पर मैं चार बार इस तरीके से फंदे को निकाल ली हूँ। इसके बाद सभी को हम एक साथ इस तरीके से जोड़ देंगे और इसके बाद हम यहाँ पर दो चैन बनाएंगे और ऊपर ये जो ऊपर का भाग है यहाँ पे हम क्रूस को डालेंगे, फंदे को हम निकाल लेंगे। तो ये हमारा एक पफ स्टिच तैयार हो गया। बस इसी तरीके से हमें सभी जाली में बनाना है। टोटल हमारा आठ जाली है तो आठ पफ स्टिच तैयार होगा। तो मैं आपको पूरा लास्ट तक बना करके दिखाती हूँ। यहाँ मैंने चार बार फंदे को निकाला है। अगर आप टू प्लाई या फिर थ्री प्लाई उनसे बना रहे हैं तो आप ज़्यादा से करके भी फंदे को निकाल सकते हैं।
डिज़ाइन हमारा इस तरीके से तैयार होगा। टोटल हमारा आठ जाली है तो आठ पफ स्टिच हमने बना लिया। इसके बाद हम आगे बनाएंगे। तो ये हमारा किनारे का डिज़ाइन है, तो इसीलिए यहाँ पर हम हमने जो छः सिंगल क्रोशिया बनाया था तो सभी के ऊपर वाले चैन में हम छः बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये हमने छः बार सिंगल क्रोशिया बना लिया। इसके बाद ये हमारा दूसरा डिज़ाइन है, तो इसमें भी हम फिर से आठ जाली में हम आठ बार पफ स्टिच तैयार करेंगे। तो मैं आप पूरा यहाँ तक बना करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए डिज़ाइन हमारा इस तरीके से तैयार होगा। अब हम इसके आगे बनाएंगे। यहाँ हमने आठ जाली में आठ पफ स्टिच बना लिया। इसके बाद यहाँ पे जो हमारा छः सिंगल क्रोशिया है तो इसके बीचों बीच हमें एक सिंगल क्रोशिया बनाना है। यहाँ पे अभी हमें काम नहीं करना है। तो यहाँ पर आप हमारा ये जो चौथा वाला चैन है इसमें हम सिंगल क्रोशिया करेंगे और इसके बाद फिर से हमारा यहाँ पर जाली है, इसमें हमें आठ पफ स्टिच बनाना है। तो बस इसी तरीके से हमारा डिज़ाइन जो है बनते जाएगा। मैं ये थोड़ा सा और बना करके फिर आपको अच्छे से समझाती हूँ। तो बस इसी तरीके से पहले हम ये टोटल आठ पफ स्टिच बना लेते हैं। तो ये देखिए डिज़ाइन हमारा इस तरीके से बनेगा। यहाँ से हमने बनाना शुरू किया था, तो ऊपर का भाग बनाएंगे, फिर हम नीचे का भाग बनाएंगे यहाँ तक।
तो अभी हम यहाँ पर आठ बार बना लेते हैं। हमने आठ बार बना लिया। फिर हम यहाँ पर सभी सिंगल क्रोशिया बनाते जाएंगे सभी चैन में और फिर इस तरफ हम पफ स्टिच बनाएंगे। जैसे कि हमने शुरू में किनारे में यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाया था, तो लास्ट में भी हमें किनारे पर सिंगल क्रोशिया बनाना है और बीच-बीच में जितना भी आएगा सभी में हमें बस बीच में एक सिंगल क्रोशिया बनाना है इस तरीके से। तो बस फ्रेंड्स इसी तरीके से हमें बनाते जाना है। आपको जितना लंबा तोरण पट्टी बनाना है आप तैयार कर लीजिए। तो अभी हम किनारे तरफ का जो डिज़ाइन है इसे हम बना लेते हैं। छह सिंगल क्रोशिया हमने बना लिया। अब हम दूसरे तरफ डिज़ाइन बनाएंगे। इस तरफ यहाँ पर हम पहले आठ जाली में डिज़ाइन बनाएंगे, फिर यहाँ पर बीचों बीच एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर यहाँ पर आठ पफ स्टिच बनाएंगे, फिर हम बीचों बीच यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और फिर हम यहाँ पर ऊन को जोड़ देंगे। तो ये हमारा डिज़ाइन जो है उस तरफ का तैयार हो जाएगा। तो बस ऐसे ही हमें बनाते जाना है। तो मैं आपको पूरा बना करके दिखाती हूँ। डिज़ाइन हमारा इस तरीके से दिखेगा। यहाँ पे हम बनाएंगे पूरा, फिर बीचों बीच यहाँ पर बनाएंगे और फिर यहाँ पर इसे हम ऊन को यहाँ पर जोड़ देंगे तो हमारा डिज़ाइन तैयार हो जाएगा। तो ये हमारा पूरा डिज़ाइन तैयार हो गया। बस इसी तरीके से फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने सत्रह जाली में डिज़ाइन को तैयार किया है और इसका जो लंबाई है वो लगभग सत्ताईस इंच है। तो इसी के हिसाब से फ्रेंड्स आप पहले अपने दरवाजे का नाप ले लीजिएगा और उसी के नाप के हिसाब से पहले आप इस तरीके से तोरण पट्टी बना लीजिएगा और इसके बाद नीचे का झालर तैयार कीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर जो है तोरण पट्टी पूरा बना लिया है और झालर भी हमने बना लिया है और इस तरीके से पीछे की तरफ से बस हमें झालर को जोड़ते जाना है।
तो यहाँ मैंने दो फूल छोड़ते हुए इस तरीके से पांच पांच झालर को लगा दिया है। पांच फूलों वाला झालर को मैंने यहाँ पर लगा दिया है। आप चाहे तो बस यहाँ तक भी बना के आप छोड़ सकते हैं और नहीं तो आप बीच में भी मोती आपको अगर मन है तो लगा सकते हैं। तो पहले हम एक झालर को मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ। तो इस तरीके से पीछे की तरफ से हम सुई की मदद से हम पहले झालर को लगा देंगे। तो ये मैंने पांच झालर जो है लगा दिया है और यहाँ पर ये जो नीचे दो फूल है, आप चाहे तो यहाँ पे भी आप मोती लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर भी थोड़ा सा मोती लगा दिया है। ज़्यादा मोती लगाने से तोरण हमारा और भी ज़्यादा सुंदर लगता है। अगर आप बीच-बीच में मोती नहीं लगाना चाहते हैं तो बस आप इस तरीके से नीचे का झालर लगा के भी तोरण तैयार कर सकते हैं। और एक झालर में कितना मोती रखना है, कितना फूल लगाना है, सब आप अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर जो बीच में खाली जगह है, यहाँ पर मैं मोती लगा रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर भी आप लंबा लंबा करके झालर लगा सकते हैं। तो ये जैसे कि मैंने तीन लाइन में मोती लगाया, पहला लाइन में मैंने सत्रह मोती लगाया है, दूसरा लाइन में बत्तीस मोती और तीसरा लाइन में इक्यावन मोती लगाया है। तो ये जो, जो मैंने तीन बस लाइन लगाया, आप चाहे तो चार भी लगा सकते हैं, पांच भी लगा सकते हैं, अपने हिसाब से आप सेट कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये मैंने पूरा डिज़ाइन जो है तैयार कर लिया है और बीच-बीच में मैंने इस तरीके से मोती भी लगा दिया है। अब मैं आपको इसे पूरा अच्छे से दिखा देती हूँ ताकि आपको बनाने में कहीं भी दिक्कत ना आए। और फ्रेंड्स बनाते समय कहीं भी दिक्कत आए तो आप मुझे कमेंट में लिखिएगा, मैं उसका जवाब जल्द से जल्द दे दूँगी। और ये डिज़ाइन आप ज़रूर बनाइएगा, देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। फ्रेंड्स आप इस तरीके का तोरण बना करके diwali में आप अपने फ्रेंड्स फैमिली को गिफ्ट में दे सकते हैं। और आपको ये डिज़ाइन अगर पसंद आए तो प्लीज़ like कर दीजिएगा, फ्रेंड्स फैमिली के साथ share कर दीजिएगा। और आशा करती हूँ कि आपको ये डिज़ाइन ज़रूर पसंद आया होगा। तो फिर हम मिलते हैं एक और नए खूबसूरत डिज़ाइन के साथ। Thank you.